तो दोस्तो मैं फिर से आप लोगों को याद दिलाना चाहता हूँ वेलकम बोनस के बारे में वेलकम बोनस पाने के लिए आप लोगों को क्या करना है सिंपली मेरे यूट्यूब चैनल पे जाईए सोमी और रॉय कोई भी वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाईए और यहाँ पे अलिम ट्रेड प्लाटफॉर्म यह जो लिंक दिया हुआ है लिंक को सिंपली आपको क्लिक करना है लिंक को क्लिक करते ही आप रिडाइरेक्टेड हो जाओगे रेजिस्ट्रेशन पेज पे कैसे आपको वेलकम बोनस मिलेगा तो मैं दिखाता हूँ रेजिस्ट्रेशन आप लोग को कैसा करना है यह है यहाँ पे आपका इमेल अड्रेस डालना है यह रहा इमेल अड्रेस यहाँ पे कोई भी पास्वार्ड आप अपने हिसाब से चूज कीजिए और हमेशा यह ध्यान में राखना है दोस्तों आप लोग कोई करेंसी हमेशा यूएस डी ही होना चाहिए यूनाइट स्टेट्स डॉलर उसके बाद यहाँ पे क्लिक कर दीजिए चेक मार्क को और यह रहा रेजिस्टर तो दोस्तों आपको यह दिख रहा है कि आप रेजिस्टर करते ही आपके पास यह स्क्रीन आ रहा है डबल योर डिपोजिट तो यहाँ पे जाएए आराम से आप डिपोजिट कीजिए और आपको दिख रहा है कि 30 डॉलर से 100 डॉलर है 200 है मैं एही बताऊंगा कि 200 डॉलर सिलेक्ट कीजिए क्यों कि 200 डॉलर अब सिलेक्ट करोगे 100% का बोनस मतलब आपके अकाउंट में 400 डॉलर डिपोजिट होगा अभी जाऊंगा डिपोजिट करूंगा और आप लोग को दिखाऊंगा कि कैसे आप लोग भी सेम कर सकते हो यहां से भी आप लोग डिपोजिट कर सकते हो या तो simply आपके वीजा काड या मास्टर काड किसी से भी आप लोग यहां पे जाके करना है तो यह देखिये मैंने 200 डॉलर का डिपोजिट करने का निरना लिया है and here comes the welcome bonus 57 minutes बचा हुआ है will be credited मतलब आपके account में जाएगा 400 डॉलर यहां पे मैं deposit दबाऊंगा तो wait करते हैं मैं तब तक अपना card details fill in करता हूँ तो दोस्तों यह मैंने deposit किया अपने olim trade trading account में 200 डॉलर account registration करते ही और मुझे मिला 100% का bonus यह आप लोग को दिख रहा है मेरा live account का balance है 400 डॉलर you guys can also go ahead and make a deposit and get 100% welcome bonus so do not miss out on this opportunity नमस्कार दोस्तों मैं सोम्य रॉय और मैं आप सब लोग का स्वागत करता हूँ मेरे YouTube चैनल पे दोस्तों आज तक मैंने आप लोग को हमेशा यह सिखाया कि कैसे trading किया जाता है कैसे charts को परका जाता है और Monday to Friday हर हफ्ते मैंने आप लोग के साथ trading किया मेरे telegram signal trading group में अभी पिछले कुछ videos में जहाँ पे कि मैं आप लोगों को बताया कि कैसे horizontal lines use करते हैं कैसे price level trading किया जाता है तो तब से बहुत कोई ये भी बोल रहे हैं कि उन लोग को result आ रहा है तो मुझे बहुत खुशी होता है जब आप लोग को बढ़िया result आया आप लोग पैसा कमाओ और बहुत कोई ये भी चाते हैं कि सर सेटेडे संडे भी आप कुछ trading करें सेटेडे संडे भी आप हम लोग को एक घंटा दें जिसमें आप हम लोग के साथ trading करेंगे अपना signal आप हम लोग को देंगे तो दोस्तो सबसे पहले सेटेडे संडे ट्रेडिंग करने में ग्रूप में ट्रेड करने में मुझे कोई problem नहीं है एक घंटा का टाइम मैं भी विकेंड में निकाल सकता हूँ मैं भी आप लोग के साथ ट्रेड कर सकता हूँ लेकिन उससे पहले मैं आप लोग को बता दू कि Saturday Sunday currency market बंद रहता है Saturday Sunday आपको currency market में कुछ नहीं मिलेगा No movements क्योंकि सब कुछ बंद रहता है ठीक है तो सबसे बढ़िया चीज जो है हम लोग को मिलेगा यहाँ पे वो है Cryptos Cryptos में आप trading कर सकते हैं ध्यान में रखिये जब आप Cryptos trading कर रहे हैं इसका मतलब यह नहीं है कि आप Crypto Currency खरीद रहे हो या Crypto Currency के Lending में आप जुड़े हो ठीक है लेकिन यहाँ पर जस्ट सिर्फ Price Difference पे हम लोग trade कर रहे हैं वो trade आप कर सकते हो अगर आपको करना है तो ठीक है इसमें कोई problem नहीं है लेकिन एक चीज मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ पहले से ही कि दोस्तो Crypto Trading करने से पहले पहले देख लेते हैं हम लोग यह trading video में कि क्या mode रहता है क्या chances रहता है हम लोग का market को capture करने में कित्ता बढ़िया हम लोग trading कर सकते हैं Cryptos में तो दोस्तो मेरे पास मेरे screen के उपर अभी Ethereum Classic का chart है आप लोग देख रहे हो $140 का मैंने investment करने का tag किया है और यहाँ पे मैंने 4 minute का time frame लिया है chart downward moving है और यहाँ पे मैं एक trade open किया Ethereum Classic पे 4 minute का time frame downward trade और हम लोग यहाँ पे करेंगे wait देखेंगे दूसरा chart और यह भी ध्यान रखिये कि जब आप crypto trading कर रहे हो जैसे कि आप लोग मेरे chart पे देख रहे हो यहाँ पे बढ़िया percentage profit मिलना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि यहाँ पे ज्यादा हम लोग के पास asset नहीं है और हम लोग को गिना चुना कुछी asset में हम लोग को यहाँ पे काम करना पड़ेगा तो यह बात आप लोग को ध्यान में रखना है और उसके बाद ही आप लोग trading कर सकते हो यहाँ पे जैसे आप लोग देख रहे हो कि मैं ripple का chart में ripple का chart में देख रहा हूं और ripple जो है बहुत ही बड़ा movement यहाँ पे दिखा रहा है क्यों न हम लोग ethereum classic पे चले जाए करता हूं और यहाँ पे investment का time 2 minute करता हूं और investment amount मैंने 100 dollars किया है और यहाँ पे मैंने और एक downward trade 2 minute का मैंने open किया है इसको आप लोग बोल सकते हो कि kind of a dragon trade kind of a dragon trade ठीक है एक minute का trade नहीं है और एक चीज जो सबसे बड़िया चीज है मैं आप लोग को वो भी बताना चाहूंगा लेकिन अभी भी हम लोग के पास ऐसा कुछ example आया नहीं है जैसे हाँ अभी आ रहा है ethereum classic जो नया trade मैंने open किया आप लोग देख रहे हो कि मैं 100 dollar का trade open किया 80% का profit rate के हिसाब से मुझे total मेरा total income होना चाहिए 180 dollar लेकिन cryptos में बहुत ज्यादा movement होता है market उतना stable नहीं रहता है तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हो कि मेरा sell price जो है वो अभी 117 है इसका मतलब यह है कि मैं अगर यह trade complete करता हूँ और मैं 60 dollars extra कमाऊँगा अगर मैं trade complete नहीं करता हूँ अगर मुझे लगता है कि movement का मैं सिकार बन सकता हूँ जैसे कि अभी हम लोग बने तब यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं sell भी कर सकते हैं यह चीज जरूर ध्यान में रखियेगा दोस्तों तो crypto में trading करते समय यह सब चीज आपके ध्यान में आपके नजर में हमेशा होना जरूरी है कि जहां मौका मिला जहां आपको यह लगा कि okay मेरा जो investment है उससे ज़्यादा यहाँ पर sell price दिखा रहा है और मैं कुछ भी करके यहाँ पर कुछ पैसा कमा के निकल सकता हूँ तो दोस्तों that would be the best thing to do यह मैं बता रहा हूँ दो trade मैंने open किया है आप लोग के सामने आप लोग देख रहे हो और यहाँ पे दो trade का जो नतीजा है वो आप लोग के सामने खुला पड़ा हुआ है यह रहा जो dragon trade मैंने open किया था उसका trade का नतीजा यहाँ पे देख रहे हैं ह क्या होता है 22 सेकेंड का time बचा हुआ है चार्ट upward movements दिखा रहा है यहाँ पे हम लोग को बड़ा trade open करना पड़ेगा तभी जाके हम लोग losses recover कर सकते हैं मैं एक horizontal line ले लूँगा यहाँ पे हम लोग ethereum classic पे trade कर रहे हैं दोस्तों ध्यान में रखिए कि हम लोग ethereum classic पे trade कर रहे है और यहाँ पे दूसरा trade भी हम लोग को loss हुआ है तो दोस्तों जाते हैं bitcoin पे bitcoin देखते हैं यहाँ पे क्या हो रहा है bitcoin upward movement दिखा रहा है 3 minute का time frame मैं लिया हूँ यहाँ पे एक horizontal line में ले सकता हूँ और यहाँ से मैं bitcoin पे 3 minute का time frame 500 डॉलर का investment मैंने किया है देखते हैं कि यहाँ पे क्या होता है यह देखिए sell price sell price भी कभी कभी बहुत बचाता है कोई भी trader को especially जब आप cryptos में trading कर रहे हैं weekends में ठीक है यह जो sell price है यह आपको पूरा loss होने नहीं देता है और candlestick के movement के साथ sell price भी आपका steadily बढ़ते रहता है घटते रहता तो यह चीज आप लोगों को ध्यान में रखना है यहाँ पर हम लोग एक काम करते हैं horizontal line के साथ parabolic SAR indicator का मैं सहरा लेता हूँ देखते हैं कि यहाँ पर क्या हो रहा है थोड़ा wait करेंगे थोड़ा wait करेंगे दोस्तों यहाँ पर time अभी है मैं candle stick को देख रहा हूँ आप लोग के सामने ही है आप लोग देख रहे हो कि fluctuations बहुत बड़ा है यहाँ पर bitcoin में अभी ठीक है और जो movement है movement upward moving दिखा रहा है यहाँ पर मैंने और एक trade open किया bitcoin पर तीन मिनिट का साड़े 500 डॉलर का और एक trade मैंने open किया है यहाँ पर आप लोग को दिख रहा है कि fluctuations भरा पड़ा है market में fluctuations का कोई कमी नहीं है अप डाउन अप डाउन लेकिन कोई steady flow हम लोग को यहाँ पर आभी भी नहीं दिख रहा है तो दोस्तों इसी कारण मैं आप लोग को हमेशा यह बताना चाहता हूं कि कुछ कारण है इसी लिए मैं इतना बढ़िया Saturday Sunday को मैं सिर्फ rest करता हूँ तो लेकिन हम लोग trading कर सकते हैं इसमें कोई problem नहीं है लेकिन चलिए देखते हैं कि हम लोग का यहाँ पर जो initial experience क्या बोलता है क्या हम लोग कमा सकते हैं क्या नहीं कमा सकते हैं क्या है क्या नहीं है यह वीडियो आप लोग को बताएगा let's hold on देखते हैं क्या होता है आगे Bitcoin का पहला trade 32 सेकेंड बचा हुआ है दूसरा trade में एक मिनिट 52 सेकेंड का टाइम बचा हुआ है बहुत टाइम बचा हुआ है लेकिन हम लोग यहाँ पर बहुत ही अलग स्थिती में है बहुत ही बहुत ही बड़ा turbulent situation के अंदर से हम लोग अभी गुजर रहे हैं आठ सेकेंड का टाइम बचा हुआ है पहला Bitcoin का जो मेरा trade था वो end होने में देखते हैं यहाँ पे क्या होता है और यहाँ पे दोस्तो Bitcoin में हम लोग को लॉस हुआ साड़े 500 डॉलर का अगर आप लोग देखो तो टोटली मुझे लॉस हो चुका है यहाँ पे 600, 700, 800 रुपे के करीब करीब, 800 डॉलर के करीब करीब यहाँ पे मुझे लॉस हो चुका है अल्रेडी और यहाँ पे मैं क्या करूंगा मैं थोड़ा दो मिनिट का टाइम नहीं एक मिनिट का टाइम लेते हैं और यहाँ पे अपवर्ड मुव्मेंट दो मिनिट का टाइम फ्रेम एक मिनिट का टाइम फ्रेम मैंने एक अपवर्ड ट्रेड ओपन किया है बिटकोईन पे देखेंगे यह ट्रेड हम लोग को कहां लेके जाता है क उसके बाद ही हम लोग decide करेंगे कि हम लोग को क्या करना है और एक trade यहाँ पे मेरे हिसाब से हम लोग open कर सकते हैं लेकिन पहले wait करेंगे थोड़ा देर यहाँ पे मैं horizontal line लेके जाता हूँ 8 सेकंड का time बचा हुआ है दूसरा bitcoin trade में और 21 सेकंड का time बचा हुआ है तीसरा bitcoin trade में देखते हैं क्या होता है दोनों में मैंने बहुत बड़ा-बड़ा amount लगाया हुआ है यहाँ पे पहला हम लोग को profit आप लोग देख रहे हो और दूसरा trade expire होने में तीन सेकंड दो सेकंड एक सेकंड और यह रहा हम लोग को bitcoin में profit wait करते हैं wait करते हैं expire होने देते हैं candlestick को उसके बाद मैं यहाँ पे मैंने एक trade open किया है upward movement bitcoin पे देखते हैं एक minute का time frame मैंने लिया है देखते हैं कि यहाँ पे हम लोग क्या नतीजे नतीजा हम लोग को मिलता है यहाँ पे मैंने resistance level दे दिया है support level यहाँ पे भी हम लोग को मिल सकता है let's wait and watch यहाँ पे और एक trade मैंने open किया है bitcoin पे upward moving एक minute का time frame दो trade total चल रहा है एक मैं 29 सेकंड बचा हुआ है दूसरे में 52 सेकंड बचा हुआ है 80% का profit है bitcoin पे देखते हैं finally हम लोग ultimate result क्या मिलता है चार्ट उपर जाता है steady कि नहीं यहाँ पे आप लोग देख रहे हो कि चौथा trade profit on bitcoins चौथा trade profit या result आने में हम लोग को 10 pip बचा हुआ है लेकिन हम लोग बहुत ही close है कुछ भी हो सकता है यहाँ पे एक second का time एक pip और यहाँ पे आप लोग देखें कि हम लोग को profit हुआ दोस्तों देखिए सबसे important चीज है आप लोगों ने देखा कि मुझे loss भी यहाँ पे हुआ और उसके बाद मैंने asset change किया asset change करके मैंने यहाँ पे कुछ पैसा कमाया लेकिन दोस्तों मैं आप लोग को यह बताना चाहता हूँ कि जाए थोड़ा आप लोग practice कीजिए मैं भी थोड़ा देखता हूँ थोड़ा analyze करता हूँ weekend market को उसके बाद मैं आप लोग को बादा करता हूँ कि हम लोग इस बारे में कुछ करेंगे कुछ decision हम लोग लेंगे मिलके लेकिन दोस्तों यही मेरा आप लोगों से बिनिती है कि trade करने से पहले जाए demo account में यह देखिए मेरा demo account demo account में जाए demo account में जाके आप लोग थोड़ा practice कीजिए क्यूंकि practice ही आपको बनाएगा trading का भावा है ना तो जाए दोस्तों और अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो दोस्तों चैनल को subscribe कर दो video को like कर दो अगर आप लोग को बढ़िया लगा हो तो video को share कर दीजे दोस्तों में अगर वो लोग trading सिखना चाते है तो उन लोग को भी help हो जाएगा और अगर आप मेरे telegram signal trading group में अभी तक सामिल नहीं हुए हो तो नीचे link है मेरा telegram open group सिखो trading का link को tap कीजिए मेरा group join कीजिए वहाँ पे instructions है instructions में है मेरा personal telegram ID कभी भी आप लिख सकते हो कुछ भी आपको help चाहिए कुछ भी आपको जानना है trading related मैं आपको बताने के लिए राजी हूँ जितना मुझे ग्यान है तो दोस्तों आज के लिए इतना ही पहला वारी मैंने आप लोग के लिए weekends में cryptos में कुछ trading करके दिखाया आसा करता हूँ आप लोग का अच्छा लगा होगा have a good weekend God bless you all Jai Hind